जय श्री राम। मैं Dr. Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and vastu consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके इस अपने बेहद खास दिव्य कार्यक्रम में, एस्ट्रो मूल मंत्र में। आज फिर से आपके समक्ष एक मूल मंत्र लेकर के हम हाजिर हुए हैं। आज फिर से उपस्थित है आपके समक्ष एक बहुत आसान लेकिन बहुत प्रभावी मूल मंत्र लेकर के, एक ऐसा मूल मंत्र जो आपके जीवन में बदलाव लाने की क्षमता रखता है। जानते हैं क्या है आज का मूल मंत्र विशेष और किन लोगों के लिए समर्पित है? आज का मूल मंत्र उन लोगों के लिए विशेष समर्पित है जो अपने जीवन में, अपने व्यापार में, अपने बिजनेस में, अपनी नौकरी में, घर में तरक्की लाना चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं जीवन में, जीवन में ऊंचाइयों की तरफ जाना चाहते हैं, नए आयामों को छूना चाहते हैं, नित नई ऊंचाइयों की तरफ बढ़ना चाहते हैं। अगर आप भी उनमें से एक हैं तो आज का मूल मंत्र विशेष आपके लिए समर्पित है। अंत तक ये वीडियो देखिए, शायद आज आपको एक रास्ता नजर आएगा इस मूल मंत्र के अंदर। कहते हैं कि Vastu Shastra वैसे तो हमें जीने की राह सिखाता है, हमें कैसे जीना है, कब जीना है, कहां जीना है, यह हमें Vastu Shastra बहुत अच्छी तरह सिखाता है। और vastu के अनुसार ही आज एक ऐसा मूल मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूं जो आपकी प्रगति और शक्ति का कारक बन सकता है, जो आपकी पॉजिटिविटी का कारक बन सकता है, जो आपकी शांति का कारक बन सकता है, जो आपकी पदोन्नति का कारक बन सकता है, जो आपके व्यापार में तरक्की का कारक बन सकता है। क्या है? कहते हैं कि vastu के अनुसार दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर को लगाना बहुत शुभ माना जाता है और vastu में दौड़ते हुए घोड़ों को प्रगति और शक्ति का कारक माना जाता है। और शास्त्रों में सात की संख्या को तो बहुत शुभ माना गया है, क्योंकि सात ही एक ऐसी संख्या है जो विभाज्य है, जिसका विभाजन नहीं हो सकता। सात एक ऐसी संख्या है जिसको आप किसी भी चीज से, किसी भी अंक से विभाज नहीं कर सकते, विभाज्य नहीं कर सकते। बहुत ही महत्वपूर्ण संख्या है सात, इसलिए सात संख्या को शुभ माना गया है। शादियों में फेरे भी सात होते हैं, क्योंकि सात को आप डिवाइड नहीं कर सकते, सात को आप भाग नहीं कर सकते, सात अभाज्य है, उसका विभाजन नहीं हो सकता। घोड़े की ऊर्जा, शक्ति और पॉजिटिविटी हमें हमेशा एक नित नए आयामों की तरफ सोचने के लिए मजबूर कर देती है। और सात के साथ साथ सफेद रंग को शांति का प्रतीक माना गया है। आप सब लोग जानते हैं सफेद रंग बहुत शांति का, मेंटल पीस का प्रतीक है, इसलिए सफेद रंग के घोड़े हों तो ज्यादा बेहतर होता है।
और वास्तुशास्त्र में इनका जो संयोजन है वो बहुत शुभ फलदायी माना जाता है। अगर आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो घर में पूर्व दिशा की दीवार पर दौड़ते हुए सफेद घोड़ों की तस्वीर लगा दें, सात घोड़े, आपका काम में मन लगना शुरू हो जाएगा, पदोन्नति की संभावनाएं बननी शुरू हो जाएंगी। अगर आप बिजनेस करते हैं तो व्यापार की जगह पर सात घोड़ों को की जो तस्वीर है, सफेद सात घोड़ों की दौड़ते हुए, उसको आप अपने केबिन में लगा लें और इस तस्वीर को इस तरह से लगाएं कि घोड़े अंदर की तरफ आते हुए हों, बाहर की तरफ जाते हुए ना हो। वास्तुशास्त्र कहता है कि कार्यस्थल में दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर को पूर्व दिशा में लगाया जाना चाहिए। इससे काम करने की क्षमता में तेजी आती है, बिजनेस में प्रगति होती है और पैसों की कमी दूर हो जाती है। बहुत छोटा उपाय बता रहा हूं, लेकिन बहुत प्रबल उपाय है, करिएगा, बहुत लाभ मिलेगा आपको। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook page लाइक और फॉलो जरूर कर लें। हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।